अजीज़ बच्चों, I welcome you to on today's session DSEJ home classes. I am G N Wani. अजीज़ तलबा, आज का जो लेसन है साइंस एट्थ चैप्टर नंबर तीन और तीसरा पार्ट है इसका, तीसरा लेसन है ये। कल यानी इससे पहले वाले लेसन में हमने ये जाना कि डिफॉरेस्टेशन किसे कहते हैं, उसकी काजेज़ और इसके कंसिक्वेंसेस क्या हैं, फिर एफॉरेस्टेशन और फिर हमने conservation of forest and conservation of wild life पढ़ा। आज उसी ज़िमन में और कुछ टर्म्स हैं जो वाइल्ड लाइफ के रिलेटेड हैं, उनको हम जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको कल की बात दोहराता हूँ। What is flora and fauna, क्योंकि रिलेटेड हैं ये टर्में इसके साथ। फ्लोरा एंड फाना फाना हमने चूँकि कल भी मैंने आपको बताया, the plant and animal found in particular area are termed as flora and fauna of that area. Flora is term use for plants and fauna is a term use for the animal. कि एक किसी पर्टिकुलर जगह में प्लांट और Animal जिनका आपस में एक रिलेशन है, जो इंटर रिलेटेड हैं एक दूसरे के, उसको हम उस जगह का फ्लोरा और फाना कहते हैं। और ये एनर्जी ट्रांसफ़र में यानी फूड चेन का में एक अहम हिस्सा है कि वहाँ का फ्लोरा और फाना जो एक जगह में है, किसी पर्टिकुलर एरिया में है, वो फूड चेन के लिए एक दूसरे के लिए इंटरडिपेंडेंट होते हैं। तो इसी को हम फ्लोरा और फाना समझाने की मुझे ये ज़रूरत पड़ी कि इस फ्लोरा और फाना के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको यहाँ समझाया गया है। पहली चीज़ आप दिखाई, आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है Endemic स्पीशीज़। वाइल्ड लाइफ के रिलेटेड एक टर्म है। What do you mean by endemic species? अजीज़ बच्चों, Endemic स्पीशीज़ किसको हम कहते हैं, आपको ये समझना ज़रूरी है। Endemic species are those species of plant and animal, are those species of plant and animal which are found exclusively in a particular area, जो किसी खास एरिया के लिए खास हैं। They are not naturally found anywhere else. मान लो कि एक जानवर ऐसा है कि जो किसी एरिया में पाया जाता है, एक प्लांट, एक स्पीशीज़ ऑफ प्लांट है जो किसी एरिया में पाया जाती है और दूसरे एरिया में नहीं है, उसको हम कहते हैं वो उस एरिया के लिए Endemic स्पीशीज़ है।
एग्जाम्पल आपको देता हूँ, दोबारा ध्यान से सुन लो कि Endemic स्पीशीज़ वो स्पीशीज़ है जो किसी पर्टिकुलर एरिया में एक्सक्लूसिवली रहता है, उसके अलावा किसी दूसरे एरिया में नहीं पाया जाता है, किसी दूसरी जगह नहीं पाता, पाया जाता है, उस स्पीशीज़ को, उस वाइल्ड लाइफ की स्पीशीज़ को हम Endemic स्पीशीज़ कहते हैं। अजीज़ बच्चों, आपको जानना चाहिए कि और आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे J&K की Endemic स्पीशीज़ कौन-कौन सी हैं। जो J&K में हैं वो, वो, अ, हमारे दूसरे, अ, स्टेट्स में नहीं है। ये Endemic स्पीशीज़, अ, किसी स्टेट तक महदूद हो सकता है, किसी मुल्क तक महदूद हो सकता है। एक वो Endemic, एक वो स्पीशीज़ है जो इंडिया में हो सकती है और दूसरे यानी वो, अ, वो ऐसा हो गया कि वो मुल्की सतह पर स्पीशीज़ Endemic है, कुछ एक पर्टिकुलर एरिया में है, कुछ लिमिटेड एरियाज़ की स्पीशीज़ हैं। जैसे मैं आपको कहूँगा कि J&K की वो Endemic स्पीशीज़ जिनको हमें जानना ज़रूरी है, तो सबसे पहली स्पीशीज़ है अजीज़ बच्चों, बिल्कुल आपके सामने स्क्रीन पर ला रहा हूँ, ये है वो वाइल्ड एनिमल जो Endemic है J&K, जो जिसकी, आ, जिसकी तादाद सिर्फ, जिसकी पॉपुलेशन सिर्फ J&K में ही पाई जाती है, इससे बाहर नहीं होती है, इसलिए इसको हम कहेंगे Endemic। They are endemic for J&K state. This is Himalayan harbour or a hard, um, harbour. It is, uh, found in Ladakh and is living in high altitude area. Their homes are, uh, high altitude freezing Himalayan region. तो, अ, इसका नाम याक है। और दूसरा Endemic स्पीशीज़ जो J&K के रिलेटेड है, जो, अ, जिसको हम Endemic Species of Jammu and Kashmir कहेंगे, आप देख रहे हैं, इसको मैं थोड़ा सा जूम और कर लेता हूँ। अजीज़ बच्चों, ये देख लीजिए, इसको हम बारहसिंगा नहीं कहते हैं, ये इसको हम कश्मीरी में हांगुल कहते हैं और इसका साइंटिफिक नेम भी हांगुल ही रखा गया। ये कश्मीरी स्टैग है और इसको हम दस सींगा, इसके सींग जो हैं दस, दस सींग हैं, इसलिए इसको बारहसिंगा नहीं कहते हैं। और इसका नाम है हांगुल। ये सिर्फ कश्मीर की और हमारे हिमालयन, अ, जो रेंजेस हैं, खुसूसन कश्मीर की रेंजेस में यहीं पर पाया जाता है, इसलिए ये Endemic है J&K तक।
उसके बाद आ गया next endangered species. Endemic species की एक और मिसाल मैं दे सकता हूँ कि वाइल्ड मैंगो जो है, ट्री की बात, sal and wild mangoes mango are found in India and they are endemic to India. इसी तरह पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व जो है, bison, Indian giant squirrel and flying squirrel are endemic fauna of this area. तो नेक्स्ट हम समझने की कोशिश करेंगे एंडेंजर्ड स्पीशीज़। तो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ में कौन-कौन से जानवर आते हैं और एंडेंजर्ड स्पीशीज़ होता क्या है। It includes all those organism that are at the risk of becoming extinct. अजीज़ बच्चों, यहाँ गौर से आपने समझना है कि those organism that are at risk becoming the extinct, जो बिल्कुल नायाब हो रहे हैं, जो बिल्कुल ख़त्म हो रहे हैं, इस दहाने पर पहुंच गए हैं कि अब वो बिल्कुल ख़त्म होने वाले हैं, उनकी नस्ल जो है वो ख़त्म होने वाली है। फॉर एग्जांपल टाइगर है, these are at risk of becoming extinct due to the following reason. अब इनके एक्सटिंक्ट होने के रीज़न क्या हैं? नंबर एक है चेंजिंग इन्वायरमेंट, नंबर दो है हंटिंग, नंबर तीन है destruction of habitat, they are already in few number and they are in destruction, destruction of habitat, their number are few. These are the various reason they are becoming extinct. तो अजीज़ बच्चों, आपको ये देखना है कि ये कौन-कौन सी और दूसरी स्पीशीज़ हैं जिनको हम जो एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, जो बिल्कुल इस धरती से गायब हो रहे हैं। It includes, दोबारा समझ लीजिए कि endangered species are those organisms that are at risk of becoming extinct. अजीज़ बच्चों, ये याद रखना कि अगर इस पर डिफॉरेस्टेशन को नहीं रोका गया और हंटिंग को नहीं रोका गया तो एक ज़माना आ जाएगा कि आप सिर्फ इनकी तस्वीरें देखेंगे, जैसे डायनासोर की आप देख रहे हैं कि ये हमारे जंगलों में हुआ करते थे। तो अजीज़ बच्चों, इनको ही हम एंडेंजर्ड स्पीशीज़ कहते हैं। अब आपको मैं, अ, ये बताऊंगा कि हमारे जम्मू एंड कश्मीर की एंडेंजर्ड स्पीशीज़ कौन-कौन ही, कौन-कौन हैं जो बिल्कुल, अ, ख़त्म होने के दहाने पर पहुंच चुकी हैं। अजीज़ बच्चों, आप देख लेना कि कितने खूबसूरत जानवर हैं जो बिल्कुल तबाह हो रहे हैं। सबसे पहले आप देख रहे हैं ये लेफ़्ट साइड में आ, जो एक तो आ, ये राइट साइड में है, राइट साइड में आपके आपके राइट साइड में जो स्टैग है जिसके सींग हैं, ये तो हांगुल है। इसके लिए तो दाछी गांव में श्रीनगर में एक सेंचुरी इसकी तहफ़्फ़ुज़गाह बनाई गई है। इसके साथ में आप देख रहे हैं that is deer and this deer is called musk deer. ये भी एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है जो हमारे ज़िला डोडा, पाडर और किश्तवाड़ की इन हिमालयन रीजन में पाया जाता है। ये इंतहाई खूबसूरत जानवर है जिसको हम मस्क डियर कहते हैं। इसके अंदर एक पाउच होता है इसके पीठ पर, नाक पर, जिसको हम कस्तूरी कहते हैं और इसी पर्पज़ के लिए हमारे लोग इसकी हंटिंग करते हैं, जो इंतहाई जुर्म है इसको मारना। ये एक्सटिंक्ट हो रहा है। दूसरे दूसरी जो हमारी स्टेट की स्टेट के जो जानवर हैं, वाइल्ड लाइफ वाइल्ड Animal हैं, उनमें आप देख रहे हैं टाइगर। तो ये टाइगर है जो एक्सटिंक्ट होने जा रहा है, जिसकी बिल्कुल तादाद जो है बहुत कम हो रही है। Endangered स्पीशीज़ ये भी है। और उसके साथ में आप एक सींगों वाला जानवर देख रहे हैं। मैं आपको जूम करके बताऊंगा कितना खूबसूरत जानवर है जो आपके सामने दिखाई दे रहा है। और ये हमारे ऊंची ऊंची पहाड़ियों पर रहने वाला जानवर जानवर है जिसको हम वाइल्ड गोट कहते हैं। वाइल्ड गोट इसको कहा जाता है, जो इस वक्त नायाब हो रही है। और उसके आगे फिर आप देख रहे हैं परिंदा, ये खूबसूरत परिंदा जो आपकी जंगलों की एक रौनक थी, जिसको हम मोनाल फीजेंट कहते हैं और कश्मीरी में हम इसको नील भी कहते हैं, जो इस वक्त हंटिंग की वजह से ख़त्म होने के दहाने पर पहुंच चुका है। और उसके साथ में आप कोकलास पीजेंट देख रहे हैं, जे जो जंगली मुर्गा है, जिसको हम जंगली मुर्गा कहते हैं, वो भी इस वक्त नायाब हो रहा है। उसके बाद नेक्स्ट में ये वो स्पीशीज़ हैं जो बिल्कुल बार्किंग डियर आप देख रहे हैं। बार्किंग डियर आपके बिल्कुल सामने है, जो इस वक्त अलार्मिंग सिचुएशन में है और इसका इसको भी हंटिंग की वजह से और इसका चूँकि इन्वायरमेंट हैबिटेट जो है वो डैमेज हो चुका है, इसकी वजह से ये बड़ा एक्सटिंक्ट हो, हो रहा है, ये अपनी स्पीशीज़ को बढ़ा नहीं पा रहा है। और उसके साथ में आप देख रहे हैं जिसको आप मारखोड़ कहते हैं, जंगली बकरी जो आपके सामने है, इंतहाई खूबसूरत आप आपके जंगलों की ज़ीनत थी, लेकिन ये भी एक्सटिंक्ट हो रहा है। तो ये वो स्पीशीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ जो J&K में एक्सटिंक्ट हो रही हैं। तो ये स्पीशीज़ हैं जिनको आपने याद रखना है।
कि बार्किंग डियर है वाइल्ड गोट है जिसको आप मारखोर कहते हैं हम्म, और उसके बाद आप देख रहे हैं ये नील जिसको हम कहते हैं मोनाल फीजेंट और फिर जंगली मुर्गा फिर मस्क डियर टाइगर है और फिर गोट है जो एक्सटिंक्ट हो रही हैं और फिर हांगुल है। ये बहुत सारे एनिमल जो मैं आपको दिखा रहा था, ये जहन नशीन करने के लिए आपके सामने मैंने तस्वीरें रखी थी। तो आपको असाइनमेंट है कि आप इन जानवरों के नाम अपनी डायरी में, अपनी नोटबुक में नोट करेंगे और एक पैगाम लोगों तक पहुंचाएंगे कि हंटिंग जो है वो एक संगीन जुर्म है इस वक्त, क्योंकि इससे वो जानवर ख़त्म हो रहे हैं जिनकी तादाद बहुत कम हो चुकी है। और जब एक बार अगर ये एक्सटिंक्ट हो गए तो फिर दोबारा इनको हम इस इस धरती पर ला नहीं सकते हैं। लिहाजा अज़ीज़ बच्चों, कोशिश ये करेंगे कि हम ये पैगाम अपनी पढ़ाई के पढ़ाया इसलिए जाता है ताकि इंसान के जहन में ये बात आ जाए और फिर इस पर अमल करना शुरू कर दे और दूसरों को भी इस पर अमल करवाए। तो बस आज का लेसन यहीं पर ख़त्म करते हैं। शुक्रिया।